घने जंगल, एकदम बड़े बड़े पेड़, बड़े बड़े पहाड़, नदियाँ, साइलेंस। तो ना वो सुसु की वजह से वो साया ने ना इसको पकड़ लिया। Hey everyone, welcome back to my new horror story time. आज का हॉरर किस्सा भी बहुत ज़्यादा स्केरी है और एक सच का किस्सा है। एक तो तुम कॉन्टिन्यूस बोलते रहते हो ना, और horror storytime लाओ और लाओ और लाओ, तो यार लाने में थोड़ा समय लगता है। Actually mom dad friends relative इन सब से गांव वगैरह कॉल करना, पूछना, एक सच का किस्सा लाना, थोड़ा सा समय लग जाता है। तो मुझे थोड़ा सा टाइम दिया करो, एटलीस्ट एक वीक का टाइम दिया करो। मैं एक वीक में एक storytime लाता ही लाता हूँ। तो आज का जो हॉरर किस्सा है वो HIMACHAL Pradesh का है। अब HIMACHAL Pradesh की छोटी सी झलक जिन लोगों को नहीं पता, बहुत डार्क पहाड़ियाँ होती हैं, जंगल होते हैं। डार्क इन द सेंस कि घने जंगल, एकदम बड़े बड़े पेड़, बड़े बड़े पहाड़, नदियाँ, साइलेंस बहुत ज़्यादा होती है। और हम जैसे लोगों को जो बाहर सिटीज़ में रहते हैं, क्या लगता है कि वहाँ नेचर है, शांति है, जाओ मज़े मारकर पीस होकर आ जाओ, है ना। पर ऐसा नहीं होता, इसके परे भी चीज़ें हैं वहाँ। जैसे कि वहाँ स्पिरिट्स का बहुत पंगा होता है। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे साइलेंट एरिया में ना डार्क मैजिक का यूज़ करते हैं। तो बहुत कुछ होता है इसके बियॉन्ड भी। और उसी के ऊपर आज का एक किस्सा है स्पिरिट का, बहुत ज़्यादा दिल दहला देने वाला है। तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। यहाँ हम daily vlogs डालते हैं और वीक में एक सच्चा हॉरर किस्सा सुनाते हैं, ठीक है। तो अब स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये किस्सा है HIMACHAL Pradesh के bir billing का। अब जिन लोगों को नहीं पता है, बीर अलग है, बिलिंग अलग है। मुझे नहीं पता था पहले, बाद में पता लगा। बीर नीचे एक एरिया है जहाँ पर काफ़ी दुकानें वगैरह, मार्केट वगैरह है। बिलिंग काफ़ी टॉप में है, वहाँ कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट वहाँ लाइट भी नहीं होती है। पहाड़ी का एक बहुत ऊंचा हिस्सा है, उस पहाड़ी के हिस्से से पैराग्लाइडिंग भी कराई जाती है। वर्ल्ड कप भी हुआ था वहाँ पैराग्लाइडिंग का, तो काफ़ी ऊपर है। वो बिलिंग से मेरे ख्याल से पंद्रह बीस किलोमीटर ऊपर की तरफ ले जाते हैं जहाँ से पैराग्लाइडिंग कराते हैं। तो पूरी तरफ जंगल ही जंगल है और एक दो कॉटेजेस हैं जहाँ पर लोग चले जाते हैं कभी ट्रैकिंग करने के लिए, या ऊपर रुक जाते हैं वहीं कि यहाँ से हम वो करेंगे, पैराग्लाइडिंग करेंगे। तो दो फ्रेंड्स थे जिन्होंने मेरे साथ ये शेयर करा है किस्सा। वो दोनों घूमने के लिए गए वहाँ, ठीक है। जब वो घूमने के लिए गए तो उन्होंने डिसाइड करा कि तीन दिन वो बिलिंग में रुकेंगे वहाँ ऊपर जहाँ कुछ भी नहीं था। वहाँ लोग क्या करते हैं, टेंट भी दे देते हैं। टेंट फैंटेसी होती है ना बंदों की कि मैं टेंट लूँगा, इसमें बैठूंगा, सामने पहाड़, नज़ारा, और एक ऐसी जगह पर है जहाँ पे तुम्हें ना नेटवर्क मिल रहा है, ना इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, और खाना पीना भी बड़ा रेयर ही मिलता है। इन सब चीज़ों के लिए तुम्हें बीर जाना पड़ता है नीचे, ठीक है, और वहाँ से ऊपर ये सब सामान लेकर आना पड़ता है। तो अब जो वो दो फ्रेंड्स थे उन्होंने एक टेंट लिया, तीन दिन का अपना प्रोग्राम बनाया ऊपर कि एक दिन हम ट्रैकिंग करेंगे, आराम से घूमेंगे फिरेंगे, एक दिन हम अपनी पैराग्लाइडिंग करेंगे और उससे नेक्स्ट डे चले जाएंगे यहाँ से। अब क्या हुआ, जब इनको ना टेंट मिले ना वहाँ पर, तो इन्होंने क्या करा, सबको ना आसपास में टेंट ही दिए थोड़े बहुत कि यहाँ रहो अपना आराम से। तो इन्होंने क्या करा, इनसे थोड़ा दूर चलते हैं, थोड़ा बगल में, थोड़ा सा और साइड में जहाँ पर और शांति हो, नज़ारा अच्छा हो सामने का, और वहाँ पर अपना आराम से रहेंगे। पर टेंट वालों ने मना कर दिया, पर उन्होंने ना जैसे तैसे परमिशन ले ली कि हम थोड़ा सा बगल में जा रहे हैं। तो इन्होंने ना ज़्यादा दूर भी नहीं, थोड़ी सी दूर पर अपना टेंट लगा लिया, वहाँ से नज़ारा वगैरह देखने लगे प्रॉपर। अब क्या हुआ, तुमने सुना होगा खुले में कभी भी सुसु नहीं करना चाहिए। कहते हैं ना कि जंगल हो गया, सड़क हो गया, कहीं भी बाहर खुले में सुसु नहीं करना चाहिए, साया वगैरह लग जाता है या किसी की भी बला वगैरह लग जाती है, ऐसा कहते हैं, मैंने सुना है। तो इन्होंने क्या करा, ये ना बगल में गए एक पेड़ के पास ना सुसु कर कर आ गए, सुनसान साइड थी क्योंकि ये पहली साइड आ चुके थे, वहाँ इन्होंने सुसु वगैरह करा आ गए। अब स्टोरी में क्या होता है, ये घूमे फिरे अपना जो मर्जी हुआ, रात हुई, रात को सोए हुए थे, एक टेंट में दो बंदे सोते हैं, तो ये दोनों सोए हुए थे। तो एक फ्रेंड का नाम था करण और एक का नाम था अजय। और ये सारा इंसिडेंट हुआ करण के साथ, ठीक है। अब रात को ये दोनों सोए हुए थे, सोते सोते ना एक डेढ़ बजे के करीब ना करण को आवाज़ आ रही है एक कि मेरे पास आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। वो सोया हुआ है, बट होता है ना कि ऐसा लगता है कभी कभार कि हम कच्ची नींद में होते हैं कि हमें सपने में सुन रहा है कुछ या फिर रियल में सुन रहा है। वो उठ गया और उठकर ना बाहर जाने लग गया। अब जब वो बाहर जाने लगा तो वो हिला होगा, टेंट छोटा ही होता है, इतना बड़ा नहीं होता। तो ना साथ में अजय को पता लग गया। अजय ने कहा यार कहाँ जा रहा है, क्या हो गया, बाथरूम करने जा रहा है तो मैं भी चलता हूँ। उसे लगा सुसु करने जा रहा है, उसको भी लगी होगी सुसु, तो कहता दोनों चलते हैं। उसने कहा नहीं यार मुझे एक आवाज़ आई बाहर से कि मेरे पास आ जाओ। तो उसने कहा कोई आवाज़ नहीं आ रही। दोनों बाहर गए, दोनों ने सुसु करी और अंदर आ गए और सो गए। अब नेक्स्ट डे ये अपना घूमे फिरे, इन्होंने अपनी ट्रैकिंग वगैरह करी। जैसी रात होती है दोबारा, करण भी सोया हुआ था, अजय भी सोया हुआ था। करण को ना फिर से आवाज़ आई मेरे पास आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। और ये उठा और ये बाहर गया। अब ना जब ये आए थे तो इन दोनों ने ना सुसु करा था एक पेड़ के नीचे साइड में जाके। अब करण ना वहां पर जाके खड्डा खोद रहा है, एक डंडी सी चकली इतनी सी, और खड्डा खोद रहा है कॉन्टिन्यूसली। अपना खड्डा जब खोद रहा है ना तो आवाज़ आ रही है टेंट में, और टेंट में अजय ने सुन लिया यार कुछ खोदने की आवाज़ आ रही है। वो बाहर आया। अब पहाड़ों का ना अंधेरा भी इतना गजब होता है ना, इतना गजब अंधेरा होता है, इतने बड़े बड़े जंगल, इतने बड़े बड़े पेड़, रोशनी भी नहीं आती है, एकदम डार्क अंधेरा होता है। अब उसमें अजय ना फ्लैश लेकर आया, वो देख रहा है वो खड्डा खोद रहा है। वो कह रहा है वो तेरे को क्या हो गया, रात के डेढ़ दो बजे तू खड्डा खोद रहा है बाहर पे। उसने उसे ऐसे हिलाया, वो भी हाँ क्या हो गया। उसने भी कहा नहीं मैं सुसु करने आया था। तो फिर वो कह रहा पर तू खड्डा क्यों खोद रहा है। तो जैसे तैसे वो अंदर आए और ना उसका शरीर तपने लग गया था करण का। अब होता क्या है, जब ना तुम्हें कोई नेगेटिव एनर्जी कंट्रोल करने लगती है या तुम या कोई स्पिरिट तुम्हें पोजेस कर लेती है, तुम्हारा ना पूरा शरीर गर्म होने लग जाता है, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी है तो ना वो तुम्हारे अंदर हीट हीट बहुत ज़्यादा कर देती है, इसलिए ना तुम्हारा शरीर तपने लग जाता है। अब अजय डर गया कि तेरा तो शरीर भी तप रहा है। जैसे तैसे वो उसको टेंट में लेकर आया। अब जैसे तैसे सुबह हो गई थी। अजय भी ना रात को काफ़ी डर गया था, क्योंकि जो मर्जी हो एक अंधेरी सी जगह पे, सुनसान जगह पे तू रात को खड्डा खोद रहे हो और गर्म पड़ गया हो शरीर एकदम, तो कोई भी डर जाएगा। उसने ना इतना रिस्पॉन्स नहीं करा, क्योंकि कर लिया जैसे तैसे उसने कंट्रोल। और वो जैसी सुबह हुई ना तो उसने उससे बात करी करण से कि भाई ये क्या कर रहा था तू रात को। तो उसने कहा कि यार मैं कुछ नहीं, मैं सुसु करने गया था। पर उसके मन में थी कि ये उससे बढ़कर थी बात, रात को कौन खड्डा खोदता है, डर लग रहा है बाहर निकलने को टेंट से, और ये वहाँ खड्डा खोद रहा है उतने अंधेरे में पेड़ के नीचे। तो उसने क्या, इनका प्लान था आज भी यहीं रुकने का और कल निकलने का। तो ना इन्होंने जैसे जैसे पैराग्लाइडिंग वगैरह करी और ये दोपहर को ही निकल गए वहाँ से कि घर चल, नहीं नहीं आज नहीं रुकना, आज नहीं रुकना करके घर निकल गए, वहाँ से निकल गए। अब ये अपने अपने घर पहुंच गए। अब क्या हुआ रात को, अब जब ये अपने घर में सो रहे थे तो ना करण को रात को फिर से आवाज़ आई कि मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, ऐसी आवाज़ आ रही थी। और ये रात को उठा और बाहर जाने लग गया। अब इसका घर ऐसा था कि एक मेन गेट था जिसपे ताला लगा देते थे, तो ना ये चाबी चुबी करी, खोलने की कोशिश करी, जो भी करा, तो ना शोर हुआ तो इसके मॉम डैड आ गए। इसके मॉम डैड ने कहा क्या ये एक ही रट लगा के बैठा है, मुझे बिलिंग जाना है, मुझे बिलिंग जाना है, वो मुझे बुला रही है। जैसी ये वर्ड कहा ना, वो मुझे बुला रही है, घर वाले डर गए। घर वालों ने डायरेक्ट इसके दोस्त को कॉल कर दी रात को एक डेढ़ बजे, क्योंकि इसने आधा पौने घंटा ऐसे ही शोर मचाया कि वो उसे बुला रही है, कौन मिली भाई वो, हाँ तुम्हें ऐसी कौन सी लड़की मिल गई जिसके पीछे आधी रात को बावला होकर कह रहा है मुझे बिलिंग जाना है। तो वो भी डर गया कि ये चीज़ अभी भी दोहरा रहा है। तो उसने बोला कि हम जब वहाँ टेंट में रुके थे तो इसने एक दिन बोला रात को कि मुझे कोई बुला रहा है, ऐसी आवाज़ आई। नेक्स्ट डे पेड़ के नीचे खड्डा खोद रहा था तो कहता हम तो यहाँ आ गए, और यही बड़बड़ा रहा था वहाँ पर भी। उसके डैडी डर गए एकदम। उसके डैडी ने जैसी कॉल वगैरह मिलाई पंडित वगैरह को, किसी ने कॉल नहीं उठाई क्योंकि रात हो चुकी थी, डेढ़ दो बज चुके थे। सुबह तक जैसे तैसे उसको संभाला और सुबह एकदम से पंडित के पास ले गए। तो वहाँ पर उन्होंने पूजा पाजा करी, ये सब करा। तो उन्होंने ना बताया कि इस पे ना छाया लगी है पहाड़ों की। तो जैसे ही पंडित जी ने अपना काम वगैरह कर लिया, पंडित जी ने पहला ही वर्ड कहा कि ये किसी पहाड़ी साये के कंट्रोल में है, जहाँ ये गए थे ना वहाँ से कोई साये ने ना इसको पीछा करा इसका और इसके अंदर बसा हुआ है। अब जब पंडित जी ने और अपना पूजा पाठ करा ना तो उन्होंने बताया कि वो साया ना इसके साथ नहीं आया है, वो साया वहीं है, वहीं बंधा हुआ है और ना उसने आपके बच्चे को खुशबू के साथ ना ऐसा पकड़ा हुआ है। अब जब ये गए होंगे ना शुरू में इन्होंने सुसु करा था किसी पेड़ के नीचे, तो ना वो सुसु की वजह से वो साये ने ना इसको पकड़ लिया। अब जब पंडित जी ने ना थोड़ा और मंत्र जाप वगैरह करा ना तो उन्होंने बताया जो साया है ना वो वही है, वो बंधा हुआ है, उसने आपके बच्चे को खुशबू के जरिए जो है कैद करा हुआ है या पकड़ा हुआ है, जकड़ा हुआ है। अब हुआ क्या होगा, जब ये दोनों गए थे ना स्टार्टिंग वाले दिन बिलिंग, तो इन्होंने ना सुसु करी थी बगल में जाकर किसी पेड़ के नीचे। वहां किसी लोगों ने ना, होता नहीं अपना साया वगैरह बला वगैरह या फिर कोई भी स्पिरिट जादू टोना करके ऐसे डाला होता है, स्पिरिट वगैरह बांधी होती है, उस पेड़ के नीचे दबाई हुई थी। तो वहां पर सुसु करा तो उस वहां पर उस साये ने इसको पकड़ लिया। अब इसी को क्यों पकड़ा, क्योंकि इसके ग्रह कमजोर थे। क्योंकि मैंने तुम्हें बताया था ना जिसके ग्रह वीक होते हैं ना उसको ये कंट्रोल कर लेती हैं स्पिरिट्स, और जिसके ग्रह मजबूत होते हैं ना उसको छू भी नहीं पाती। तो ये बहुत फर्क पड़ता है। तो उसके ग्रह भी कमजोर थे, डरता भी था बंदा, उसको वहां से पकड़ लिया और खुशबू के जरिए कनेक्ट कर लिया। अब सुसु कर रहा था, अब कैसे हुआ क्या हुआ जो भी हुआ, तभी कहते हैं खुले में सुसु नहीं करनी चाहिए, उसको वहां से पकड़ लिया। तो ना अब पंडित जी ने कहा कि अब कुल मिलाकर बात इतनी है, पाठ करना पड़ेगा। उन्होंने पाठ वगैरह करा, एक प्रसाद वगैरह बनाया कि ना उसकी शांति के लिए वहां जाओ बिलिंग में, उसी पेड़ के बगल में रख कर आओ कि कि भाई ये जो बच्चा था ना ये तुम्हारे यहाँ का नहीं था, गलती होगी, अपमानित फील कर रहा है तो जो भी है जैसा भी है माफ़ कर दो, इसका पीछा छोड़ दो। ये सब करके ना एक प्रसाद मंत्र वगैरह अपना जो भी था पाठ वगैरह करा उन्होंने प्रसाद टाइप में। उसके मॉम डैड नेक्स्ट डे ही गए और वहाँ बिल्डिंग में उस पेड़ के नीचे वो रख कर आए प्रसाद टाइप में, और तब जाकर ना उसके बाद वो आवाज़ आनी उसको बंद हुई। और जब ये दोनों बंदे मेरे साथ ये स्टोरी शेयर कर रहे थे ना, इतने डरे हुए थे ना, कहते यार वो लाइफ का एक ऐसा इंसिडेंट था कि जब तक सिर्फ सुनी थी चीज़ें कि ऐसी चीज़ें भी होती हैं, ऐसी कहानियाँ भी होती हैं, कहता जब वो चीज़ हुई ना एक्सपीरियंस, तो बात इस कदर थी कि हो इसके साथ रही थी, पार्ट मैं भी था, और अजय कह रहे हैं मुझे पार्ट मैं भी था, और मुझे ऐसा लगता था यार मर ही जाते हैं, हर टाइम डर लग रहा है, अंधेरे में जाने से डर लग रहा है, क्योंकि अब वो सबकॉन्शियस माइंड में भी तुम्हारे डर बैठ जाती हैं चीज़ें। तो कह रहा है इस इस लेवल पे चीज़ें खराब हो गई थी। और जब करण के साथ सब कुछ ठीक हो गया ना, तो हल्के हल्के बीते बीते मेरे साथ भी ठीक हो गया था। और आज इस बात को छः सात महीने हो गए हैं। तो उन्होंने मेरे साथ ये किस्सा शेयर करा और सच बता रहा हूँ मुझे भी सुनकर बहुत डर लगा। और पहाड़ों में ये चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा होती हैं। तो i hope तुम सबको ये स्टोरी सुनकर मज़ा आया होगा। अगर तुम्हें ये स्टोरी सुनकर मज़ा आया तो like comment share and subscribe जरूर करना। अपने अपने किस्से भी जरूर कमेंट में शेयर करना। और जो भी अपनी स्टोरी, जो सच की स्टोरी है, वो मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकता है। मैं इंस्टाग्राम हैंडल भी नीचे डाल रहा हूँ, पिन कर रखा है मैंने कॉमेंट, मुझे फॉलो करो, वहाँ पर अपनी स्टोरी शेयर करो, हम वहाँ पर बात करेंगे। उसके बाद देखते हैं अगर सच की स्टोरी हुई, सच का किस्सा हुआ तो मैं आपकी स्टोरी भी शेयर करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना अपना ख्याल रखो।